दोसरी हमें Google Pixel 6 आप लोगो पता है कि इंडिया में आपको देखने को नहीं मिला था नहीं Pixel 6 आया था नहीं Pixel 6 Pro आया था लेकिन आप देखके लग रहा है कि इसके highest possibility कि Pixel 6 से आपको देखने को सकता है क्योंकि इसका जो model नम्मर है वो भी हाँ पे लिक हो रहा है Certification Science में बहुत जल्दी आने वाला है और मैंने तो यहां भी सुनाए कि Vietnam से Google ने अल्रेडी इंपोर्ट करना भी चालू करते है Pixel 6 को अब पीछे की कहानी ही हाँ पर क्या चल रही है चल या जिस वीडियो के अंदर बात करते है और पता लगाते है आकरे Pixel 6 है क्या हो सकता है किस कीमत पर आ सकता है सारी बाते करने वाले है और कुछ शोड़ी बहुत exclusive information विल जाया तो उसके लिए like वगरा भी करते है और subscribe भी करते है अगरो चैनल को अब यही है कि इसके अलावा पिक्सल का जो फोल्डेबल है उसका भी कोडनेम यहां पर आगए कुछ टिबिट नाम से कुछ कोडनेम उसका सामने आया और लग रहा है कि वो फोन भी यहां पर श्याद दो हजार बाइस में ही लाउंच हो सकता है अब देखें पिक्सल फोल्ड में क्या आएगा लेकं यहां पर इससे पहले इसके एक सस्ता मॉडल हो सकता है वह हो सकता है पिक्सल 6 अब यहバल कीुछ चीजे तो आपको देखने को मिली नहीं नहीं पिक्सल 4 आया 5 आया नहीं 6 आया एक्जेक्ली बात यह कि गोगल को पता चल गया था पहले शुरू आती पिक्सल में कि इंडिया में वो इतना महगा फोन है नहीं बेच सकते इंडिया में अगर उन्हें यहां पे फोन बेचने है अब बेसिकली बात यह कि इंडिया में लोग एक्साइटेड है पिक्सल 6 के लिए लेकिन पिक्सल 6 अगर इंडिया में आता तो कीमत जादा हो जाती है अब यह आप Amazon खोल के ट्राइक कर सकते हैं ऑफिशली पिक्सल 6 तो इंडिया में यहाए लेकिन उनफिशली USA से इंपोर कोट हुई हुई यूनिट्स इंडिया में बिकरिये और कीमत उनकी काफी जादा है मतलब रेगुल और पिक्सल 6 यहाँ पर खरीद लोग इंडिया में तो कुई वारंटी नहीं मिलेगी और एक दो लोगों से तो मैं उसने कि यह लोग रीफर्विस्ट यूनिट्स भी अगर आपकी वारंटी देखने को नहीं मिलेगी तो अगर आप पिक्सल के बहुती बड़े वाले फैन नहीं हो और आप पैसा बचाना चाहते हो तो बचालो हो सकता पिक्सल 6 से आजाए लेकिन 6 से को हैं सस्ता बनाने के लिए कुछ यहाँ पर एंडिशन चीज़े करेगी जिसकी बात करें सुनने में कि यहाँ पर प्लास्टिक डिजाइन देखने को लेगा बिल्कुल यह प्लास्टिक के आउटर शेल के साथ आएगा और यहाँ पर देखा जाते हैं उसका डिस्प्ले भी 6.2 इंच अब यह कुछ वैसी के टिग्री में जा रहे हैं जैसे और 6 प्रो में था लेकर 6 6 प्रो का जो फिंगर्प्रिंट स्कैनर था अगर आप लोगों को नहीं मालम तो वहाँ पर जो गोगल ने यूज के थो काफी जादा स्लो था क्योंकि इसके हाड़वर में प्रॉब्लम थी इसलिए जो गोगल पिक्सल 6 के अंदर जो अंडर डिस् प्रो में भी आपको टेंसर चिप ही देखने को मिल रही तो तीनों ही लाइनप में टेंसर आ रहा है अब यह बिल्कुल सैंसॉंग और एपल जा सके लिए जिससे सैंसंग करती है ना कि अपने जित्ते भी पूरी लाइनप आती सब में एक प्रॉसर देगी जिसकी पहले ट् अब टेंसर का कोई लाइट वर्जिन कोई छोटा वर्जिन नहीं फुल फ्लेश्ट वर्जिन जो रहता है टेंसर का वही देखने कोल रहा है और यह इस फोन का सबसे बड़ा फीचर हो सकते हैं लेकिन जो फीचर्स हो थे AI, Machine Learning या फिर इमेजिस कैप्चर करने की इमेज की प्रोसेसिंग के वो, यहां तक की Magic Eraser, Face & Blur, यहां तक की Live Translation जो फीचर्स है जो Android 12 में exclusively reserve करके रखे पिक्सल फोन के लिए वो चीज़ें हां देखने को हो सकते हैं इसके साथ ही Out of the Box तो सुनने में या की Android 12.1 या फिर 12L के साथ ही आ सकता है जो गूगल वाले वो Android 12 का एक L वर्शिन यहां पर बना रहे थे हैं अब इसके बार में शौर्ट भाशा में बात यह है कि यहां पर एक ऐसा वर्जन है जिसके अंदर एक foldable display tablet हर screen size के हिसाब से optimize हो जाए खास दौर पर foldable के लिए तो वो 12.1 नाम से कोई चीज़ आ सकती है और उसके साथ यहां पर लोग उसे officially launch कर सकते हैं लेकिन एक बात यहां पर यह कि Google जो है वो इस phone को pricing थोड़ इस यहां पर aggressive रखने की कोशिच जरूर करेगा क्योंकि देखा तो यहां पर hardware में cost cutting वरा करी even बात करें यहां पर तो यह भी बोला गया है कि यहां पर जो camera sensor है व 486 लेंग और 8MP का selfie camera है यानि की hardware इनोंने camera का थोड़ा से downgrade कर दिया है लेकिन पीछे देखना है कि टैंसर से किस तरह किसे समालता है और मेरे को क्या लगता है कि जो images यहां पर पिछले pixel phones में देखने को लिए ठीक ठीक वैसी images यहां पर replicate करने की कोशिक करेगा मेरे को लगत पिसले camera तो उसका image sensor size काफी बढ़ा था इसलिए वहां पर image इसमें बाड़ा एक improvement आये था लेकिन यहां पर मेरे को लगता नहीं है इसके साथ यह पिक्सल 6a जो रहेगा यहां पर completely 5G support के साथ आएगा वो एक देखने वाली बात होगी देखने वाली बात होगी कि इंडिया तो यहां पर confirm हो रखिए और इसी के साथ यह पिक्सल 6 यहां पर एक aluminum shell यहां पर leak हुआ था मतलब कि aluminum body में जो dummy unit होता है जो case makers को दिया जाता है phone के लिए cases बगरा बनाने के लिए हो यहां पर तो देखके लगता है कि शायद आपको काफी जादा जल्दी देखने को मिल सकता गोगल पिक्सल 6 आपको इंडिया में देखने को मुलेगा वैल बात ही है तो गोगल पिक्सल 6 एक बहुत जादा chances इंडिया में आने के even सुनने में आ रहा है शादी मार्च एपरिल तक आ सकता है जो कि जैनरली क्या रहता है जो 6a वाली series रहती है यह जैनरली एपरिल चुझा और इंडिया में भी आपको देखने को बले अब बार ही आती है इंडिया में इसकी कीमत क्या रहेगी ओविसली फो जो फोन है यहाँ पर इंपोर्ट होके आएगा मेर को जैसा लग रहा है यह लोग यहाँ पर गैलेक्सी S22 से कंप्लीट करने कोशिश करेंगी यहा कि 40-50,000 की एक रेंज हो सकती है जहां पर इसको टार्गेट किया जाए और अगर 40-50,000 की रेंज में Google Pixel 6 से आता है तो मेरा आप लोगों से सवाल है तो क्या आप उस फोन के पर जहना पसंद करोगे क्योंकि फिलहाल के समय में लगता नहीं जब तक यह फोन अगर इंडिया म से नीचे होनी चाहिए थी लेकिन लग रहा है कि इंपोर्ट वगर होने कानों 40-50,000 की बीच में जाएगी तो 40-50,000 की बीच में जाएगी तो आप इस फोन को लेने में इंट्रस्टेट होगे या नहीं होगे या फिर आपको फोन थोड़ा ओवर प्रैस लगए यह बाता आप लोगी नजर में क्या चीज़े बात नीचे कमण बता ना भूला